जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ मुंडन संस्कार के बारे में, क्योंकि बच्चों का जब जन्म होता है तो जो मुंडन है वो ज़रूर करवाना चाहिए। साल 2024 में February महीने में मुंडन के शुभ मुहूर्त जो हैं वो इस वीडियो में आप सबको देखने को मिलेंगे, क्योंकि February महीने में केवल और केवल तीन शुभ मुहूर्त जो है वो बन रहे हैं बच्चों के मुंडन जो है वो करवाने के। मुंडन संस्कार कहाँ पे करवाना चाहिए तो आप अपने घर के आंगन में करवा सकते हैं, किसी भी तीर्थ स्थान पे करवा सकते हैं, या जो आपके कुल देवी देवता हैं वहाँ पे भी जो मुंडन संस्कार है वो करवाया जाता है। जो माँ होती है उनको अपने बच्चे को गोद में लेना चाहिए और उसका मुख जो है वो पश्चिम दिशा में अग्नि की तरफ रखना चाहिए। इसके बाद बाल जो है वो उतरवाने चाहिए। फिर गंगा जल से सिर को धोकर हल्दी का जो लेप है वो लगाया जाता है। शिशु के जन्म लेने के बाद साल के अंत या तीसरे, पांचवें या सातवें साल में शुभ मुहूर्त देखकर ही बच्चे का मुंडन जो है वो करवाया जाता है। सबसे शुभ है कि अगर साल के अंदर ही अगर आप बच्चे का मुंडन करवा देते हैं तो ये सबसे उत्तम है। किसी कारण अगर बच्चे का मुंडन नहीं करवा पाए हैं तो तीसरी साल में या पाँचवें या सातवें साल में बच्चे का मुंडन जो है वो करवा सकती हैं। बच्चे का मुंडन जो है वो पंचांग के अनुसार मुंडन संस्कार के लिए द्वितीया, तृतीया, पंचमी, सप्तमी, दसवीं, एकादशी और त्रयोदशी के तिथि जो है वो सबसे ज़्यादा शुभ मानी जाती हैं। साथ ही अश्वनी, मृगशिरा, पुण्य, हस्त, पुनर्वासु, चित्रा, स्वाति, ज्येष्ठ, श्रावण, धनिष्ठा और शतभिषा नक्षत्र में चूड़ा कर्म या मुंडन संस्कार जो है वो करवाना उत्तम माना गया है। इसी समय बच्चे का अगर मुंडन करवाया जाए तो ये भी सबसे ज़्यादा शुभ रहने वाला है। अगर मैं लग्न की बात करूं तो लग्न से तीन, छः, ग्यारह स्थानों में पाप ग्रह सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु रहने पर मुंडन करवाना भी शुभ माना जाता है। साल 2024 में February महीने में कुल शुभ मुहूर्त जो है वो तीन निकलकर सामने आए हैं। पहला जो मुहूर्त है वो 21 February को है। दिन जो है वो बुधवार पड़ रहा है। शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि पड़ रही है, पुनर्वासु नक्षत्र पड़ रहे हैं और इस दिन सुबह ग्यारह बज के तीस मिनट से लेकर छः बज के चौवन मिनट तक बच्चे का मुंडन जो है वो करवाया जा सकता है।
अगली जो तिथि है वो है 22 फरवरी, दिन जो है वो गुरुवार पड़ रहा है और जो शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है वो पड़ रही है, पुण्य नक्षत्र पड़ रहे हैं। साथ ही साथ छः बज के तिरपन मिनट से सुबह से एक बज के चौबीस मिनट तक कभी भी आप बच्चे का मुंडन जो है वो करवा सकते हैं। आखिरी जो तारीख है वो है उनतीस फरवरी, दिन गुरुवार पड़ रहा है। फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि पड़ रही है, चित्रा के नक्षत्र पड़ रहे हैं। सुबह छः बज के छियालीस मिनट से लेकर शाम को छः बज के चौबीस मिनट का जो शुभ समय है, जो शुभ मुहूर्त है वो बन रहा है। इस बीच आप कभी भी बच्चे का मुंडन जो है वो करवा सकते हैं। तो साल 2024 में फरवरी महीने में कुल तीन शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। अगर आप अपने बच्चे का मुंडन करवाना चाहते हैं तो इन तीनों शुभ मुहूर्त में किसी भी एक शुभ मुहूर्त में जो बच्चे का मुंडन है वो करवा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा और मेरी बताई गई जानकारी आप सबको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।